अब हमारे जो अगले स्पीकर हैं ये कॉलकेटा से बिलॉंग करते हैं इनका नाम मिश्टर रमेश दमानी है अगर आप मिश्टर रमेश दमानी को लाइफ इंशॉरंस का किंग कहेंगे तो ये जनरल इंशॉरंस के और भी बड़े किंग है एक्सपीरियंस इन में कूट कूट के भरा हुआ है ये इकलौते ऐसे भारत में एजेंट हैं जिन्हें आइसी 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 आ लूंबार्ड ने अपने SME बोर्ड पर निक्त किया है दोस्तों ये तो पूरी एजेंट कम्यूनिटी के लिए एक प्राउड की बात है मिश्टर दमानी ने भारत देश में एजे समयना लेते हुए मिश्टर दमानी को इन्वाइट करना चाहूंगा तो जोर दार तालियों के साथ हम मिश्टर दमानी का स्वागत करें जोर दार तालियों के साथ करें मित्रों कि विए टीवी के माध्यम से मैं आप सब के साथ जुड़ा हूं मैं आप सब के साथ बारता के लिए पस्तित हूं मुझे कुछ कहा गया है कि इंशरेंस के बारे में अपने कुछ एक्सप्रियंस शेर करूं मैं आज विगत 36 वर्सों से लाइफ इंशरेंस चेत्रे से जुड़ा हूं और 42 वर्सों से जनरर इंशरेंस चेत्रे से जुड़ा हूं मैंने अपनी केरियर की शुरुवात 1978 में विनाटेट इंशरेंस कंपनी के डेवल्लमेंट ऑफिसर के होने के नाते शुरू की मेरी उस समय की तंखा थी 250 रुपीज ए मन्थ और छे साल तक कंटिनुएस नौकरी करने के बाद में मेरे वाओ जी की प्रेहना से उन्हेंने हमको प्रेशर किया कि तुम अब नौकरी मत करो तुम क्यों नहीं लाइफ इं उन्नती है और नौकरी में एक सिमित छेतरता की उन्नती है यह में लिए बड़ा कठिन डिसिजन था कि एक सरकारी नौकरी छोड़ना और सेल्फ इंडिपेंडनेंट वे में प्रोफेशनल वे में जहां कोई गैरेंटी नहीं कि मैं कितना कमाऊँगा फिर भी काफी मुझे प्रेसर किया गया हो सकता हुने ने मैं कुछ देखा होगा प्रती बाद देखी होगी तो सरकारी नौकरी छोड़ना बहुत कठिन काम था मैंने सेप्टमबर 1984 में फाइनल यूनाइट अन्या इंश्रांस कमिसे रेजिंग्रिशन दे दिया मैं जब रेजाइंग किया था उससे में मेरी तंखाय हुआ कर थी चार जार पर मैंने बड़ा कठीन डिजन था फिर भी एकसेप्ट किया चैलेंज और सुरू से मेरे बड़े स्वपने देखने क्यादत थी कि वे मुझे बड़ा बनना है ये बात मुझे भली बात ही जज़ कि नौकरी करूँगा तो साध मैं मेरी इंकम सिमित ही रहेगी आगे नहीं पड़ पाऊंगा मैंने इंशुरेंस का 1 अक्टूबर 1984 में लाइफ इंशुरेंस एजएंसी ली और इस हिसाप से मेरे आज 36 वर्स कंप्लीट हो गया है मैंने काम चालू किया जब इंशुरेंस बहुत मुझे से लोग लिया करते तो लेते ही नहीं थे पांच जार की पॉलिसी बेचने में भी पसीने छूट जाते थे पांच जार, दस जार, पच्छीज़ आर की भीमा हो जाए, पच्छीज़ आर की इंस्वरेंस हो जा तो बहुत बड़ा काम था, मैंने काफी कोड कन्वेसिंग की, मैं LIC में जाके बैठता था, और ऑफिसर्स के पास जाके बोशता था, जिन जीन रूपे, लोगों के रूपे पाउने बाकी हैं, उसके हमें लिस्ट मिल जाए, तो मेरे को काफी कॉपरेशन मिला, और मैं उन लोग के पास जाता था, लिस्ट लेकर कि आपके रूपे पाउने, कितने लोगों उसमें मैश्यूटी रूपे लेना भूल जाते थे, या LIC के नोटिस नहीं जाती थी, या क कितने का चेंज ओफ एड्रेस हो गया था, तो मैं उनके पास आके मिलता था, और उनको सहुख करता था कि भई, आप अपने रूपे निकालिए, इस भाने मेरे ऐसे से लोगों से संपर्क मैया है कि आश्यर जानक था, मैं एक कंपनी के, मैं बहुचर लेकर गया था, जिनका मेर्चुडी पेइमेंट पाउना था, करीबन बतीजार रुपेय था, उन्होंने उनको बूरी कदर गुसा करके खा कि तुम्हारी हिम्मत कैसे मेरे कागज को हाथ लगाने कि तुमने लाइक कैसे, दोस्तों मैंने बोला ठीक है साब मैं चला जाता हूं, मैं कागज लेकर व खुस वेबाद में और काफी इंशुएंस का आमको रेफरेंस भी दिया, इसी प्रकार मेरे एक और कंपनी, एंड्रियूल कंपनी के चेर्मेन से मुलाका थी, मैंने उनको कहा था कि यह आपको रुपेय लेने तो आपको मेरी आफिस आना पड़ेगा, मैं बोले मुझको समय नहीं है, मैं बोले ऐसा आप क्या वक्ति हैं जो आपको समय नहीं है, और आप रुपेय लेने के नहीं आ सकते हैं, बना नहीं मैं बहुत व्यस्त हूँ, प्लीज आप मेरी आफिस आजएए, ठीक है, कोल कान्वेसिंग था मैं उनको आफिस में गया, और जाके मेरे पाउं जमीन खिसक गई, मैं देखा है, यह तो कंपनी के चेर्मेन है, दोस्तों, मैं उनसे मिला, उन्होंने अपने घर बुलाया, बुला करके उन्होंने अपने लड़के की इंशुएंस दी, जो क्रिकेट जगत के प्रसीद खिलाड़ी हुआ कर दिता है, अरून लाल, उसकी इं लोग घुसा भी होंगे, या खुस भी होंगे, कुछ पता नहीं, पर हाँ, दोस्तों, मैं ही तक्दीर है साथ दिया, काफी लोग खुस है मेरे सर्विस से, हमको काफी रेफरेंस मिलने सूर हो गए थे, और मैं काम बढ़ना सूर कर दिया थे, हर व्यत्य सक्सेस्फूल होना चाता है, सक्सेस के लिए मैंने काफी ट्रेनिंग की, अपने आपको ट्रेनिंग में जोड़ा, मैंने काफी सेमिनार से अटेंट की, कलकटा में उससे में एक सेमिनार हुआ करती थी, जो एलिका ने की थी, मुझको अभी भी ख्याले करीबन 30 साल पहले या 40 साल पहले, 30 साल जब मैं जुड़ा ही था, महधी फकर जादे अमेरिका से आये थे, उनका मैं स्पीस सुना था, उनके स्पीस से में काफी प्रवावीत हुआ, उनकी पुस्तके मैंने खरीदी थी, उनकी एक पुस्तक थी, Nothing is impossible, और बात में उनने का कि मैं अपनी डिक्सनली में impossible or reuse नहीं करत और 86 में मैं प्रतम MDRT बना, मुझका MDRT का कुछ पता नहीं था कि what is MDRT, तो हमारे कुछ संपर्क में आये लोग, बोलें कि MDRT बनते हो तो अमेरिका जाने का मुका मिलेगा, तो दोस्तों, अमेरिका जाना अपने आप में एक स्वप्न था, फिर भी लगन लगी और December 1984 में 86 में मुझे पता चला कि MDRT करने से अमेरिका जाने मिलता है, तो एक महने के दर्मियान मैंने MDRT का टारगेट कम्प्रीट किया, और यही सोच के कम्प्रीट किया कि मुझको अमेरिका जाना है, दोस्तों, 30 दिन, 1 डिसमबर से 31 डिसमबर मैंने दिन देखा न राद देखा, इतनी महनत की, हर वेक्ति के पास आता था, हमको काम दीजी, हमको बिजनस चाहिए, हमको MDRT करना है, लोग उसे, what is MDRT, हमको अमेरिका जाने का मौका मिले, दोस्तों, मैंने अपनी टारगेट लोगों को बता है, लोगों ने सपोर्ट किया, और जब कहते हैं लोगों को कि ह हमारे को ये करना है, तो सारी कायनात भी साधे नासू कर जाती है, दोस्तों MDRT किया, फिर सोचा चलो, अमेरिका हो के जाया, हो सकता अगले साल MDRT नहीं हो पाए, बड़ा डर था, घर से परमिसन मिल गया, और सिर्फ 22,000 उपे में मेरे को टिकेट मिल गई थी, अमेरिका की दो टिकेट ली, मैं वाइफ को साथ मिल के गया था, और ही सोच के गया था कि चलो, अब अगले साल से MDRT हो चाहे नहीं हो, अमेरिका तो जाकर आई जाते है, 87 में फर्स्ट मिटिंग थी अटलांटा में, अटलांटा में मैंने सेमिना रेटेंड की, और वहाँ पर सबसे ब बडे डांट टेक यर अफ इंसल्फ, लोग अपनी संपत्य की विमा कराते हैं, जिस गाड़ी में चड़ते हैं, उसका मुल ये 50 लाक है पर अपनी विमा एक लाक भी नहीं है, उनको ज़्यादा चिंता है कि गाड़ी का इक्सिडेंट हो सकता है, अपना नहीं होगा, इसके के लिए गाड़ी की ज़्यादा चिंता करते हैं, ये लाइन मुझको ऐसी घर कर गए दोस्तों, मैंने या पर आकर के इंशुरेंस में पूरा सेलिंग स्टाइल चेंज कर दिया, मैं पहले इंशुरेंस बेचा करता था, सेक्टन एटी सी में क्या लावे, डेड़ लक तक की चूट है या उसे में 60,000 की चूट हुआ करती थी, तो मैं उसी टारगेट सी इंशुरेंस करता था, मुझको एक ट्रेजिटी का भी फ्रेस करना पड़ा, मैंने क्लाइंट एंट की अर्ली देथ क्लेम हुआ था, पॉलिसी की थी और तीन मेने बाद ही देथ हो गई थी, और उससे में उनकी पॉलिसी 6,000,000 रुपे प्रीमियम की, मैंने money back policy सेल की थी, दोस्तों तीन मेने बाद में उनकी sudden heart attack से देथ हो गई, और देथ क्लेम मैंने तीन मेने में सेटल किया, और 6,000,000,000 का चेक लेकर कि उनके जब घर पर गया था, तो वीडो के ब्रदर ने खा क कैसे बेवकूफ एजेंट हूँ, तुमको license किस ने दिया, मैंने बोला कि उन्हों को 48,000 प्रीमियम बड़ा मुस्के से सेल किया था, और 6,000,000 की policy बनी, तुमको पता है मेरे भाई कितना कमाते थे, मेरे भाई को कौन देखेगा, मेरे भावी को कौन देखेगा, उनकी death हो ग कमाते थे, उसका replacement कौन करेगा, दोस्तों, बहुत दुखी हुआ, death claim देखर के भी, बहुत तकलीफ हुई कि मैंने कम insurance को की, दोस्तों वे दिन और आज तक मैंने section 80C नहीं देखा है, I went to sell the need of the people, मैंने अपने सारे style change कर दी, I never look back on the section 80C, I went to the need of the people कि उनको क्या धरकार है, मै मैं जागर के insurance में कभी भी, आज तक भी जब भी sale करना हूं, section 80C की चर्चा नहीं करता हूं, I go and talk about the needs, what you require, इसी need के बेस पर मैंने 96 में, मारत के सबसे बड़ी policy, without के मैं पांच कोड के एक insurance की थे, and that was the news in the country, without के मैं पांच कोड के policy, 96 में करना, and the client bought himself, मैंने जब बताया कि कि भी, तुमारी lifestyle है, इतने खर्चे हैं, यदि तुम नहीं रहोगे, तो कौन तुमारी इतने lifestyle को maintain करेगा, दोस्तों, this instant decision was taken, कि भी, हमको need है insurance की, उन्होंने चला के गा, कि मेरो को कम से कम पांच कोड के insurance चाहिए, उन्होंने खुद के पांच कोड की policy करी, अपने भाई की करी, अपने family members की करी, तो दोस्तों, जब need create हो जाती है, तो लोग खुद insurance अपना समयशोट decide करते हैं, लोगों को यदि हम कहेंगे कि तुमको इतने की insurance लेनी हैं, तो उतनी ही लेंगे, पर जब कहेंगे कि तुमको कितने दरकार है, तुम स्वतहीत है करो, तो साथ लोग ब अपने प्लाइन प्रपोस कर देते हैं, तो उसका मैंडसेट भी एक कोड़ पर हो जाता है, इसके दोस्तों, मैंडसेट मत करिये, लेट थे क्लाइट, है विस ओन नीड, मैंने बहुत बड़े काडियक सर्जन की insurance की थी, उन्होंने मुझको रात में एक बज़े का appointment दिया थ मैं रात में एक बज़े उनके जब घर पर गया था, तो यू नो हर क्लाइट के साथ में कोई नो के एडवाईजर रहता है कि चरू उसके साथ सला दे, उनके ब्रदर, ब्रदर-इन-लॉ एक चार्टेड एक चार्टेड एक कांटेंट है, बहुत नामी चार्टेड एकांटे पचास लाग रुपया कम से कमाते ही हैं, इनको इस लेकर कोई लाव नहीं है, यह बात है, संदोजा, 1996-98 की बात होगी, तो मैं बड़ा असमंजस में पड़े गया, जो अपती पचास लाग कमाता है, उसको मैं इसुएंस क्या दूँ, 1996-98 में यह दी, पचास लाग था, तो यह मैंने का कितना रुपया उनको देते हैं, दमाहिस साब मैंने का, तीन लाग से प्माश लाग रुपया अपने वाइफ को खर्चा करने के लिए देता हूँ, उसको अपना घर मैनेज को, तो मैंने का, डॉक्र साब, बहुत अच्छी बात कही, यह आप कमाते तो तीन से देते हैं, उनके ब्रदरिन लोग को मैंने का, कि साब सुनिये, मैं डॉक्र साब की इंशुरेंस नहीं करूँगा, एक प्रमीज आप हमको कर दीजी, उनके क्या प्रमीज करूँ, यह दि डॉक्र साब नहीं रहें इस दुनिया में, भगवान करें सौ साल जीएं, यह दि न लोगा आप कहेंगे, भले दे चाहें नहीं दें, डॉक्र साब के सामने प्रमीज कर दीजिए, कि आप माचला को प्रमेहना देंगे, डॉक्र साब बोले, नमाई साब मैं आपके बात समझ गया हूं, इनके बात रहन दीजिए, उस समय उनकी इंस्टेंट 50 लाग की पॉलिस करें, दोस्तों, मैंने पॉलिसी का एमाउन टेह नहीं किया था, डॉक्र साब को खुद कोई कॉंसेप्ट आ गया था, तो मैंने इतना है कहा था, डॉक्र साब साल में जितना कमाते हैं, कम से कम उतनी तो इंस्टेंस रखी है, मुझको तो कहना चीए तो दस गुना करिए, दोस्तों, दस गुना भी कर सकता था, पर लैक ओफ ट्रेनिंग था, नहीं समझ जा था कि क्या करना चीए, फिर भी मैंने प्रीमियम लिया, उनका असाने मेडिकल करा है, यह इस पास करा है, तो डेकोंसे ऑन्वेज चैलेंज कि भी, एक कोई एडवाइस करता है कि मत लो और पैनल्टी कॉर्णल माँना है, जब भी भी कभी चैलेंज मैच होगा तो तुमको उसमेट करें, पैनल्टी कॉर्णल माँना है, दोस्तों, सोले के सोले बॉल को उसने गोल पोस्ट मेटा दे, उसके ट्रेनर हर गोल पर उसको तालीब अजा रहा था, पेले को कहा कि या, क्या किया साधान सामने गोल पोश्ट रख दिया कम से कम एक गोल कीपर तो रखा हो था जो मेरी बॉल को रुखता तो मैं और काइदे से भी खेलता तो दोस्तों अब्स्टेकल आई विना खुद को मजा निया जब तक हमें चैलेंज में अब्स्टेकल मिलते हैं हमको लगता है उसका नाम सभी ने सोना है से अंसान में दो दोई तरफ से रोश्णी मिली हमें एक भगवान सूरे से और एक हमस अलवा एडिसन से उन्हें रोज 16-18 गंटा तक मैनत करता था और पचाजार एक्सपरिमेंट किया तो भी बल्ब का इन्वेंशन नहीं हुआ और विदी इसी कि हार जाता दोस्तों ताज हमें बल्ब की रोश्णी नहीं मिलती उसके साथ ही लोग उसको बोलते ते तुम पागल हो क्यों तुम एक्सपरिमेंट कर दो हो बोलें कम से कर मेरे एक्सपरिमेंट से यह प्रूफ हो गया कि यह पचाजार एक्सपरिमेंट जो पिराने होगे किलाब नहीं है अब मैं नए तरीके से करूँगा और दोस्तों भी करते करते हैं सक्सस हुआ और हमको आज रोशनी उने की क्रिपास से मिलेंगे दोस्तों चैलेंज जब तक नहीं आएंगे हम आगे नहीं बढ़ेंगे मिलेंगे और हमको अगे अगे लगे अगया लेग संसार था अगे नहीं है कि भई कोरोना का क्या होगा दोस्तों कोई घबडानी की बात नहीं है दिस अगेने चैलेंज यह तो लिव इन डिसिप्लेंग यह चैलेंज आते रहेंगे पर उसको लेकर कि हाथ प्राथ मत दुरो नहें एवे नियूज मिलेंगे इंशुरेंस की डिमांड आएगी और बहुत बड़ी डिमांड हमको लग दे कि इतनी बड़ी डिमांड आएगी कि साथ हम लोग जितने भी अज़ेंट आज भारतवर से 20 लाग के लिए अज़ेंट है तो इसमें घबडानी की कोई बात नहीं है क्योंको एवरी एडवर्सिट इसमें अज़ेंट हमें एडवर्सिटी मिलती है उसको अपरश्यूटी समझना चाहिए हम लोग को हमेशा क्लाइट के सामने जाकर कि उसकी नीट क्रियेट करो उसकी बाते करो उसके वेवसाय की बात करो दोस्तों मैं दो क्लाइट लोग को बोलता हूँ कि यदि आप है तो दिये में बीड़ी पे कम आईगे आपके परिवार को तकलीफ होगी आप कम से कम अपनी इंकम का दस से बीज गोना इंशुरेंस करिए और इदी आज की इंटरेस्ट रेट पर फैक्टर किया जाए तो आपको लगेगा कि इंशुरेंस का में इदी इंफलेशन भी लिया जा रिज पेक्ट ही हैं दोस्तों हम यह इंशुरेंस हम जाते हैं कभी की समारी में देखते हैं कि किसी परिवार में financial की च्छती हो जाती है जB earning member नहीं रहता है मैं अपने आपको दोस्य समझता हूं कि सायद में उस परिवार में जाके इंशुरेंस के चर्चा किया होता अपता आज में परिवार किये फाइनेशल दुरगते नहीं होती हम जिम्मेवार हैं हम भगवान के भेज़ेविक मेसेंजर हैं जिसको उनका अधूरा काम करना है भगवान ने स्रिष्टी पैदा कर दी है पर लोगों को कमा निखाने के लिए रखा है पर जहां लोगों की कमाई में परिवार में छती हो और अर्णिंग मेंबर नहीं रही उसको हमको जाके देखना है हमको लाइसेंस के बात ही नहीं करी क्या यह सही काम किया मैंने मैं अपने आपको से खुशता हूँ कि मैंने एक क्राइम किया यह दि मैंने इंशॉरेंस नहीं बेचिया थी दोस्तों इंशॉरेंस नहीं बेचना भी एक क्राइम है हम अपने प्रत्यक व्यक्ति मित्र दोस्त यार जो भी कुछ हैं सब को इंश्राइस करिए कम से कम यह रहे कि मैंने उस परिवार को तबाह होने से बचा दिया मैं एक मित्र हैं उनके साथ में मैं डिनर कर रहा था और वह हमको हमेशा बोलते हैं रमेश तुम कभी भी मिलो तो म सब बात कर सकते हूं मैं इंश्राइस के डाड अगेंस्ट मैं कोई बात नहीं मैं कभी मिंश्राइस की बात नहीं करूँगा दोस्तों मिलता रहता था पर मैंने कभी इंश्राइस की बात नहीं छड़ी एक दिनर टेबल पर मैंने उसकी वाइफ को कहा भावी आपको पता है कि आपके husband के insurance कितने की है उन्होंने कहा कि आप जैसा मित्र हो मैं सोची नहीं सकते कि insurance इनके नहीं होगी आप जैसा मित्र है तो insurance जरूर होगी मेरे दोस्त ने खाना खाते खाते बोल दिया द्रमेस कल आके चेक ले जाना मेरे और बेज़ जती मत कराना मैंने बोला मैंने तुम से बात नहीं करी तुमने मुझे मुझे मना किया था कि तुम हमसे इंशुरेंस की बात करना मैंने भावी से बात करी कि भी तुम्हारे हजबेंट के इंशुरेंस है कि नहीं हमको पता है तुम कैसे मार्केटिंग करते हूं दोस्तों नेक्स्टे मैंने मेरे अथ में मेरे हाथ में साठी कला है मेरी वाइफ कुछ नहीं कुछ दोग दोगा तो दोस्तों इंकम जतने पर्मिट करी आपर रोड पी और करीबान नोनों ने हमको काफी बड़ा 37,00,00 का प्रिम्र का भी चेक दिया तो दोस्तों awareness क्रीट करनी है हमें बात करनी है हम यह नहीं कहना है कि हम इस इसले करनी है जैसे हम कहाएंगे कि हमको policy बेच नहीं है लोग avoid करते हैं दोस्तों एवाइड नहीं करते हैं मैं चाहता हूँ इंशुरेंस एजेंट का वैलकम हो इंशुरेंस एजेंट एक अलग द्रिश्टी से देखा जाए किल्कॉज हमें एक मात्र ऐसे वेवसाम हैं जो परिवार को बचा सकते हैं फाइनेशली हम लोग परिवार को सॉल्वेंट कर सकते हैं हम परिवार की कोई भी विपदी आने नहीं देते हैं हम चाहे कुछ भी करो हमी दे मैडिक लेम भी करते हैं तो परिवार को फाइनेशली सुरिक्षित करते हैं मैं मैडिक लेम भी करता हूं तो लोगों को बोलता हू बिमार हो सकता सारे जीवन बिमार ही नहीं पड़ो तो मरोगे जुरूर ये बात पक्किए हो सकता सो साल तक एक भी बिमारी नहीं हो भगवान करें नहो पर देथ आनी निश्चित है कम से में लाइफ इंशॉरंस तो करो हमें क्रियेट करनी अवेर्नेस लोग मेडी क्लेम करते हैं गाड़ी की इंशॉरंस करते हैं सब कुछ करते हैं पर अपनी इंशॉरंस के बाद आती है तो माज जासा से हम जाते हैं कि नहीं इंशॉरंस करके क्या लाब है इंशॉरंस करके लाब नहीं होगई अच्छा बात है मैंने चाहता हूं इंशुरास करके लाब हो लाब तो मर कही होता है इंशुरास में तो कौन चाहता है माना इस इस तरह दे लाइफ कि एवरिबड़ी थो टाई और नोबड़ी वांट तो अंडरस्टाइब कोई समयना इशाथा कि मुझको मौत आएगी दोस्तों हमको एक नीट क्रियेट करनी है लोगों को अवेरनेस लानी है कि इंशुरास क्या चीज़ है और क्यों लेना चीज़ है आज भारत एक ऐसा देश है जहां इंशुरास का पेनेटरेशन इतना वीक है इसके लिए आज फोरेंट कंपनिया इंडिया में आ रही है और लोगों को इंशुरास के लिए प्रोसाइट कर रही है अवेरनेस क्रियेट हो रही है गुजात अर्थक्वेक जब वह था दोजार एक या दो में भुज में दोस्तों करोणों लोग मर गए थे और सिर्फ 1611 लोग ये इंशुरास क्लेम से टलवा था मुझे पास डाटा है गुजात अर्थक्वेक में सिर्फ 1611 लोग क्लेम मिला उडिसा सैक्लोन आ है था 25,000 से 30,000 लोग मर गए मुश्किल से 200 आदमी का भी क्लेम नहीं है कितने परिवार रुइंड हो गए हम लोग ने क्या सही काम किया उनको हम लोग की गलती थी हम लोग ने इस परिवार को इंशुरास से बंचीत रखा दोस्तों प्रतिक परिवार की इस दरग शामरा करता हुए आज हम फैक्टरी के इंशुरास करते हैं शौपिंग मॉल के इंशुरास करते हैं दुखानों की करते हैं मैं अपसाय की चिंता लोगों को अपनी चिंता नहीं है मैंने कैलकटा में बहुत बड़ा फायर क्लेम दिया 130 क्रोड का फैक्टरी जल गई थी मैंने एक क्लाइंट के गोडाउन में आग लगे थी उसका साथ कोड़ों का क्लेम दिया मेरे क्लाइंट एजिन का प्रोजेक्ट में लॉस हो गया था प्रोजेक्ट बंदो मैं नुक्सान होने कारण बैंक को ब्याद चालो बैंक का ब्याद चालो रहता है चाहिए आपको कितने भी नुक्सान हो उसका बैंक के ब्याद की इस्टाइंस मैंने की थी लॉस अप्रोफिट उसका 54 कोड़ का मैंने क्लेम दिया काफी दुकानों के जब मार्केट फायर होई तो मैंने एक दुकान का जस्त तीन निन महीं उसका जितने का इस्टाउक था बीस लाग का इस्टाउक था मैंने बीस लाग का क्लेम दिया तो लोगों को उसकी कितनी चिंता है जब फायर इंशुरेंस में क्लेम करता है तो कितनी पीड़ा होती है तो मैं लोगों को बोलता हूँ कि आपका जब amount करता है तो कितना कस्ट होता है आप नहीं रहेंगे तो परिवार को कितना कस्ट होगा यह आप सोचिए तो मेरी cross selling काफी होती है awareness लाता हूँ मैं fire insurance के साथ life insurance के बात करता हूँ health insurance में claim आता है तो मैं life insurance के बात करता हूँ दोस्तों हम एक insurance agent के नाते हैं हमें सब प्रोड़क्ट देशने चाहिए मैं life insurance के साथ साथ आज non-life भी कर रहा हूँ मैं power plant, cotton mills, sugar mills, tea gardens warehouses, काफी even aircraft, airports projects, बड़े-बड़े projects की power plants की projects की insurance करना road construction insurance तो हर चेज में मैं लगा हूँ अध्यान करता रहता हूँ अध्यान के इलावब कोई पाई नहीं है अपने आपको upgrade करते रही है दोस्तों knowledge is the only key to success हम लोग success, हम कभी नहीं समझते कि success बड़ी ऐसी चीज़े जो नहीं मिलती है अध्यान करेंगे तो सफलता आपकी पीछे भागेगी success से कभी मत ड़िए आप करम करते रही है दोस्तों और कोई भी problem हो आपको यदि लगता है कि client के साथ आपकी गलती तो उसका accept करिए कभी मत घबड़ाए गलती में गलती होंगे हम इंसान गलती होंगी पर ऐसी गलती मत करिए कि आपकी गलती से client को लुक्सान हो जाए दोस्तों आप अपने आपको professional way में हमेशा ट्रीट करिए और कोई भी गलती नहीं हो ऐसा काम करिए यदि जब कोई घास पर सुबह में यदि रज धूल से लग जाती है तो प्रभी भी उसको उसकी वूंदों से धू डालते हैं उनको भी बर्दास नहीं कि कोई फूनों पर भी जासा ड़स्ट लगा रहे है क्या हम उमेद कर सकते हैं कि हमारी client को हमारी गलती बर्दास दो हमें घर में जब कोई laundry वाला कपड़ा देके जाता है धुलाई करकी उसको कुछ दाग रह जाता तो हम लों उसको कितना गुसा क करते हैं कि तुम ठीक से नहीं दोई तुम क्या करते हो तुम पैसा काच लेंगी घर में खाना ठीक नहीं बनता हम लोग अपने wife जो को कि अइसको क्यों नमग ज्यादा क्यों आगे हम गल्तियां बर्दास नहीं करते हैं तो आप यह सोचो कि आपके customer आपकी गल्तियां बर् ये दे नहीं होता तो उसका callback करिए आप अवाइड मत करिए। मैं तो कभी कभी सोचता है इंस्वाइंस एजेंट के लिए बहुत सक्सेस की चीज़ दिए उसके पास client के call आते हैं। लोग बलते इंस्वाइड गार जाता तो लोग इवर्ड करते हैं। दूस्तों ऐसी कोई बात नहीं हैं। आप काम करिए। आप काम में घंी मुझि होता हूँ। और सही इसमेन क्या पाइद करूल करें कभी मत सची है कि इस पर क्या कना फायदा मैं मैं अपने लिए ऐसी दरब कार्ट कर ने से सीट पर लेता हूं आपने आपको कंस्ति मैं चैक मेरे क्लाइट च्छान आपको क्या आपको ने अंत्यBir इसार सोच्फिता हूं और मुझको इंस्वेंस लेनी है और मैं इंस्वेंस एजेंट के नादे क्या लेता वे मैं क्लाइंट को सेल करता हूं जहां उचित नहीं है वाँ इंस्वेंस में नहीं करता हूं जहां एकदम दरकानी है, वहां इंस्योंस नहीं करते हैं। इसको दोस्तों, इंस्योंस इतने नीड ऑफ आवर्ड, हम लोग को इंस्योंस में लगे रहना है जब हमें भगवान एजेंड बनाए हैं, तो हमको अपने काम पूरी प्रिखे से करना है। जब प्रिथी पर भगव भगवान ने बोला नहीं तुम जाओ महाँ पर किसान मन जाओ, खेती करो, खाओ और मौच करो। तब मंद से बोला ठीक है, मुझको यह मंजूर है, मैं कम से भूखा तो नहीं मरूँगा, किसान करूँगा। तो किसान मन गया और फिर थी पर आकर के खुब खाना पीदा कर जाओंगा, वह नहीं, तुम वहाँ जाके बुनकर बन जाओ, कपड़े बनाओ, क्योंकि उसके पास वस्तर नहीं है पहन लोगो, तो तुम उसको वस्तर दे देना और तुमको बदले में खाना दे देगा, तो बाइटर सिस्टम में बोले ठीक है, मैं चला जाओंगा, वह मुनकर बन गया, और धीरे-धीरे कपड़े मील का मालिक बन गया, तिसरे व्यक्ति को भेजा, बोले अब तुम भी जाओ, मैं तो नहीं जाओंगा, क्योंकि अब कुछ बचा ही नहीं है, क्योंकि खाना बनाने वाला जो में था, वह तो चला गया, और कपड़ा भी बनाने हैं, उनके लिए घर बनाओ, तुम सिविल एंजिनेर बन जाओ, उनके लिए घर बनाओ, चलने के रास्ते ठीक करो, बलाइए बाटी के, तुमको खाना और कपड़ा नहीं दे तो तुम अपनों घर में मत रखना, तो वह भी सोचा अच्छा बाटर सिस्टम है, वह भी चला जाओंगा, तो यह चला गया, इंजिनेर बन करके आगया, ऐसे एक एक व्यक्ति को भगवान को प्रिथी बसानी थी, चौथे व्यक्ति को बला तुम भी जाओ, बला नहीं मैं तो नहीं जाओंगा, अब तो कुछ बचा ही नहीं मेरे पास, रहने के व्यवस्ता हो गई, खा करूगे, तो खाना भी मिलेगा, कपड़ा भी मिलेगा, रहने का भी मिलेगा, बड़ा खुस बला, यह भी बात ठीक है, मैं डॉक्टर बन गया हो, पास व्यक्ति को बला तुम जाओंगा, अब मैं तो नहीं जाओंगा, कुछ बचा नहीं, बहन नहीं, यह इतनी मौश करने कि इनकी अपनी कोई प्लैनिंग ही नहीं है, इनका भविष को सुरक्षित करने के लिए तुम जीवन भी मा के एजेंट बन जाओ, इनको इंशुरेंस करो, जिससे इनको फ्यूचर में कोई आपदा नहीं है, तो इस प्रकार से भवान ने हमको बेजा पृति पर, हम लेंश बन गया है, लोगों के जीवन को सुरक्षित करना हमाना बहुत बड़ा कर्टब उससे वंचित मत हुए, दोस्तों अदि हम यह नहीं करते हैं, तो हम अपने कारे में गल्ती कर रहे हैं, हम अपने करम में कहीं भूल कर रहे हैं, हम इसी लिए बनाया गया है कि हमको इंशुर इंश्रेंस हमारे ब्लड में है, हमारे बाओ जी इंश्रेंस में साथ इस्ट इसिया के टॉप एजेंट हुआ करते थे 1950-54 में, हमारे अंकल स्री आर्सी दमानी, में भी अपने समय के बहुत नामी डेवलप्मेंट ओफिसर हुआ करते थे, जो भारत वर्स के अगरगनी हैं, ड इंश्रेंस की प्रथाचे लिया है, मैं आज सेकेंड जनेशन इंश्रेंस का काम कर रहा हूँ, मेरे छोटे भाई भी इंश्रेंस में है, मेरे भाई भी इंश्रेंस कमनी में डेवलप्मेंट ओफिसर है, और भारत वर्स के नंबर वन डेवलप्मेंट ओफिसर इन इनाइट परिवार इंशुरेंस में जुड़ा हुआ है हमें फुर्सतनी इंशुरेंस के लबा कोई काम सोचने की we always think for insurance we think for the people and try to see that all are properly secured मैं मंगाल की दो बड़ी इंडस्ट्रीज है जो हजार क्रोड से उपर मैं प्राइवेट सेक्टर में है मंगाल में दो ही कमपनिया जो हजार क्रोड के उपर में उन दोनों की इंशुरेंस पूरी मेरे पास में है एक की है सब ताइस सौ क्रोड की है और एक कमपनी की करिवन 28 क्रोड की है या 3000 क्रोड की है इतनी बड़ी जुम्यवार ये लोगों के समाज के प्रती कोई गलती हो जाए तो कमपनी बड़ी क्लेम नहीं मिले तो कमपनिया फिनिश हो जाएंगी ये दि कोई परिवार की हम adequate insurance नहीं करें ये परिवार भी फिनिश हो जाएगा दोस्तों इतनी बड़ी जुम्यवारी हमारी समाज के प्रती है देश के प्रती है दोस्तों ये बहुत बड़ी जुम्यवारी का काम है ये छोटा काम नहीं है इसमें आगे बढ़ी इसमें बहुत बड़ी स्कोप ए लाइफ में आने का और लोगों के सामने एक उधान बनी है उनकी adequate insurance करने के दोस्तों हम insurance करके कोई crime नहीं कर रहे है मैंने एक client को last मैंने एक policy sale की बड़ा रोचक sale मैं इस कहानी के बाद में अपताव एक्टेवर रखूँगा मैंने एक ही कहा client को ये अपनी wife के नाम में एक 10 कोड का check लिखे दू और वो लेक्यों लिखे दू मैंने जितना बूता उतना सुनिए एक checkbook मंगाई और 10 कोड का check लिखे दीजिए बोल आपका मैं मतलब नहीं समझा मैंने मतलब के कोई दरकार नहीं आप 10 कोड लिखे दो वाइफ के नाम है लिखे हो मेरे नाम है तो नहीं लिखे हो मैंने उसके accountant से checkbook मंगाई मंगा के का कि इसमें 10 कोड लिखो तो उसना जवाब थे balance नहीं है bank में मैं बैलेंस के बाद ही नहीं करूँ 10 कोड चेक तो लिखो balance हो तब तो लिखे मैंने चेक लिया और उस पर 10 कोड लिखा और उनके वाइफ के नाम है लिख दिया और उनको कहा कि आप इसमें sign करें उनने कहा कि मैं मतलब नहीं समझा मतलब क्या समझा आप वाइफ के नाम में लिख रहे हो मेरे नाम में नहीं लिख रहे हो अब check sign करिए check में sign नहीं क्यों नहीं मैं दवाइनी जी आप मजा कर रहे है मैं बैंक में रुपेया ही नहीं दस कोड़का मैं SIGN क्यों करूं मैं आप SIGN कर दो यार कौन देखने जाता है Dishon more होगा की नहीं होगा SIGN करने में अहाथ क्यों काप रहे SIGN नहीं क्यों नहीं क्योंकि कॉनसर्स ज़वानी दे één bank में balance नहीं है करेंद में 10 कोड़ कैसी लिख थे तो मैंने 22 प्राइल क्यां अच्छा कोई बात नियुक्त अब 25 ako का चैर्प reversible क्यत्ना दिन मैं बैंक कर सकती सकती बदियुक्ति कौँट को बाईगा कि कि दस कृण के आइकव। कब आएगा । जिन देजिद देश्म कोड़ का चेक नहीं लिख सकते हैं अपने वाइफ के नाम में हमदी के आब क्या उम्मीद कर सकते हैं क्या रिजल्ट हुआ दोस्तों मालू में दस-दस कोड़ों की सब भाईयों के मैने इस्षार्स कमप्लीट करी कुछ नहीं कहा मैंने सेल नहीं किया कुछ नहीं कहा मैंने प्लाइन में प्लियों कि नहीं किया और 10 कौरण की policy सब भाईयों की मैंने करी चख़ए यह लोगडाउन के पहले के कहटना है दोस्तों बढ़ा मज़ाता है जब आप सही बात करते हो सही picture प्लेट के सामने क्राइन jet नें किया है कोई क्लाइन ने सही नहीं किया warning मेरा bisa प्रीमिंग स कि इरगी वज्जेश्ट इन्सटेंट्ली मैंने तीनों चेक लिए 3 सेकche नहीं से जब सकता दोस्तों कोई सेले अश्यक्लाइन नहीं नहीं था इस में घृष कि नानाम में तो में जिन्दे के बाद मात्र एक insurance agent है जो इस परिवार को 10 कोड़ का चेक दाकर दे सकता है मैंने बोला देखे साहब आप तो 10 कोड़ का चेक नहीं दे सकते हूँ आप नहीं रहेंगे तो 10 कोड़ का चेक मैं निश्चित दूगा यह तो guarantee है मेरी और जिन्दे जी आप नहीं दे सकत आप जब सेल करते हो तो उसके restriction हो जाते है उसकी need पूरी फुल्फिल नहीं होती है let the customer buy he will decide to buy the big policy उसी प्रकार मैंने लास्ट यह 100 कोड़ की policy करी 50 कोड़ 75 कोड़ 20 कोड़ की तो बहुत policy कर रहा हूं कोई दिक्कत नहीं है बड़ा interesting है दोस्तों सेल करते जाओ life को आगी ले दोस्तों इस वक्त के साथ मैं आप से आप सबका अभार प्रकत करता हूं कि आप मेरे को सुना अपने कोई विचार हो तो हमें जुदू दीजिएगा I am always available मैं चाहता हूं मेरे दोस्तों नति करें और सारे समाज को इंशूर करें सारे देश को इंशूर करें इंशूर करें दोस्तों इस मैं जो चाहिए और त्रुंत एक्षिन लेना चाहिए दमाने जी की बातों से हमें ये सीख मिलती है कि आप चैलेंडिस को अग्सेप्ट करना चाहिए दमानी जी की बातों से मुझे ये समझ में आया कि इस lockdown के बाद insurance industry में इतनी बड़ी opportunity आने वाली है कि 20 लाख agent भी उस opportunity को grab करने के लिए कम पड़ जाएंगे दमानी जी की बातों को सुनने के बाद मुझे ऐसा लगता है कि जिस तरीके से तौनी गॉडन को सुनने के बाद दमानी जी ने अपने selling करने का तरीका change कर दिया था उसी तरीके से आज मिझे दमानी को सुनने के बाद बहुत सारे लोग अपने काम करने का तरीका बदल देंगे दोस्तों दमानीजी की बातों को अपनी जिंदगी में अमल जरूर करना अपनी प्रोफेशनल लाइफ में अमल जरूर करना अगर आप ने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब करें नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को क्लिक करें और वीडियो पसंद आए तो लाइक भी करें